मोहन दास करमचन गांधी यानि की महात्मा गांधी की आज 149 वी ज्यनती है पुरा देश उन्हें अपने भाव घिलीश रथांच्री दे रहा है अंग्रेजों के चंगुल से देश को निकालने के लिए बापू के नित्रित में यू तो कई छोटे बड़े कई आंदोलन हुए लेकि कुछ हैसे भी आंदोलन थे जिन्होंने सतंख का आंदोलन और भारतिय समाश की दिशा बदल कर रख दी तो आए ये जानते हैं गांधी जी के पांश बड़े आंदोलनों के बारे में साल 1917-18 में बिहार के चंपारण में गांधीची के नित्रित में भारत में किया गए ये पहला सत्यग्रा था इसे चंपारण सत्यग्रे के नाम से भी जाना जाता है उससे में अंग्रेजों और उनके पिठ्छो जमीदार भूबी हिन मजदूर और गरीब किसादों को नील की खेती करने के लिए मजबूर कर रहे थे लेकिन बापू ने अंग्रेजों के अत्याचार के खिलाफ चंपारण पहुँचकर इस अंदोलन का शंकनात किया रॉलेंट सप्पैग्रे की सफ़ता की बाद एक अगस्त बापू ने असयोग अंदोलन की शुरुवात की इस अंदोलन के जरिये कांदी जी ने लोगों से आग्रे किया कि जो भारतियों उपनी वेश्वात को ख़न करना चाते हैं वे स्कूलों, कॉलेजों और कोर्ट में ना जाएं और ना ही कर चुकाएं ये अंग्रेजों के खिलाफ भारतियों की असयों की शुरुवात थी इस अंदोलन ने अंग्रेजी समराच्य को धिला कर रख दिया था नमक सत्यग्रह मातमा गांडी के प्रमुक आनदोलनों में से एक है इसे दांडी मार्श के नाम से भी जान जाता है 12 मार्श 1930 में बापु ने एमदाबाद के पास दित साबरवन्ती आश्रम से दांडी काउव तक 24 दिनों का पैदल मार्श निकाला था उस समय बापु ने दांडी में नमक बना कर अंग्रेजी कानून को तोड़ा था पूना समझोते के बाद कांधीशी ने खुद को पूरी तर से हरीजनु की सेवा में समर्पित कर दिया जेल से चूटने के बाद उनने 1932 में अखिल भारतिय चुआचूट विरोधी लीकी स्थापना की साथी आठ मई 1933 चुआचूट विरोधी आंदोलन की चुआद की उनका ये आंदोलन समा से चुआचूट को मिटाने के लिए था और नमबर पांच भारत चुड़ो आंदोलन भारत चुड़ो आंदोलन द्वित्ते विश्वियूत के समय 9 अगस्त 1942 को शुरू हुआ था क्रिस मिशन की विफलता के बाद बापु ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ अपना तीसरा बड़ा आंदोलन चुड़ने का फैसला किया आठ अगस्त 1942 की शान को बंबई में अखिल भारतिय कॉंग्रिस कमेटी के बंबई सत्र में अंग्रेजो भारत चुड़ो का नारा दिया गया था इंडिया न्यूज वैरल की रिपोर्ट